आज सावन महीने का सातवां सोमवार है। नाग पंचमी और सोमवार का संयोग बना है। उज्जैन के महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग के शीर्ष पर विराजमान श्री नागचंद्रेश्वर मंदिर के पट रविवार आधी रात को खोल दिए गए। ये पट साल में एक बार नागपंचमी पर ही खुलते हैं। सबसे पहले श्री पंचायती महानिर्वाणी अखाड़े के महंत विनित गिरी महाराज ने त्रिकाल पूजन और अभिषेक किया, फिर दर्शन का क्रम शुरू हो गया।
प्राचीन काल से पंचांग तिथि अनुसार सावन महीने के शुक्ल पक्ष की पंचमी के दिन ही इस मंदिर के पट खुलने की परंपरा है। श्री नागचंदेश्वर भगवान की यह प्रतिमा ग्यारहवीं शताब्दी की है। इस प्रतिमा में फन फैलाए नाग के आसन पर शिवजी के साथ देवी पार्वती बैठी हैं। संभवतः दुनिया में एकमात्र ऐसी प्रतिमा है जिसमें शिवजी नाग शैया पर विराजमान है। मंदिर में शिवजी, माँ पार्वती जी, गणेश जी के साथ ही सप्तमुखी नागदेव है। दोनों के वाहन नंदी और सिंह भी विराजमान है। शिवजी के गले और भुजाओं में नाग लिपटे हैं। देश भर से आए श्रद्धालु महाकाल मंदिर और नागचंद्रेश्वर मंदिर के रास्ते में भटकते रहे। जिन पुलिसकर्मी की ड्यूटी लगी, उन्हें भी नहीं मालूम था कि महाकाल का रास्ता कौन सा है और नागचंद्रेश्वर मंदिर का कौन सा है। जिन लोगों ने नागचंद्रेश्वर मंदिर के दर्शन कर लिए, उन्हें दोबारा करीब पौने दो किलोमीटर घूमकर नंदी हॉल तक पहुँचना पड़ रहा है। इंदौर से आई श्रद्धालु रजनी खरे ने बताया कि तीन घंटे से घूम रहे हैं, लेकिन कोई भी सही रास्ता नहीं बता पा रहा है। इधर कटनी से आए अजय शर्मा ने बताया कि महाकाल मंदिर जाने का रास्ता किसी को नहीं पता। जिन लोगों की ड्यूटी लगाई गई है, उन्हें भी नहीं मालूम। श्रावण माह का सातवां सोमवार और नाग पंचमी पर आज उज्जैन कलेक्टर ने नगर निगम सीमा में आने वाले सभी प्री प्राइमरी से बारहवीं तक के सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में भी अवकाश घोषित करवाया है।